आप सभी कुराधेरा दे दोस्तों आज आज हम एक प्यारा सा ड्रेस बनाएंगे बहुत ही प्यारा सा ड्रेस है यह हम दो एक तीन तीन कलर से बनाए हुए हैं अगर आप इसे चाहें तो एक कलर से भी बना सकती हैं तो फिर चलिए हम बनाना सुरू करते हैं आज हम एक और प्यारा सट ड्रिस बनाएंगे तो इस पे जो हम चोली और घेरा बनाए हुए हैं आपको चोली का लिन्क डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा और ये घेरा किस तरह से बनाया जाता है वो भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बोक्स में तो हम चलिए आप यहाँ पे कुछ अलग बनाते हैं आप इस पे अगर चाहें तो बड़े कानाजी का बनाना चाहते हैं चार नंबर पांच नंबर जितने भी नंबर के कानाजी का बनाना चाहते हैं आप चोली तयार कर लें चोली तयार करने के बाद ये चीज भी हम बतलाई हुए हैं कि किस तरह से बनाय जाता है आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा ये दोनों जब आप तयार कर लेंगी तो फिर आप यहां किनारे से बनाना शुरू करें तो देखिए हम यहां पे जो इस पे लगाय हुए हैं उन वो कुछ इस तरह का लगाय हुए है कुछ अलग कलर हम यहां पे लगाएंगे और बनाना सुरू करेंगे देखिए हम इस कलर से यहां पे इसका किनारा बनाएंगे आप किसी में भी किनारा इस तरह से बना सकते हैं और बीच में चाहें तो आप यहां पे फ्लावर हो गया या मोती हो गया देखर आप इसे सजा सकते हैं तो देखिए हम कहीं भी इसे जोड़ लेंगे किसी भी स्थान पर आप इसे जोड़ लें इस तरह से जोड़ लिए अब एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच चेन हम ले लिए अब बीच का जो है चेन ये तीसरा चेन पर हम हुक को डालेंगे और देखिए यहाँ पर हम इस तरह से एक डबल क्रोश, सॉरी यहाँ पर हम बनाना सुरू कर रहे हैं तो एक आपको बल लिए एक बार, फिर से लिए दूसरा, फिर से लेंगे तीसरा, ये तीन हो गया थोड़ा सा हम बड़ा रखेंगे साइज में इसे थोड़ा सा हम बड़ा रखेंगे तो थोड़ा बड़ा रखने के लिए हमें क्या करना है इसे बल को इस तरह से थोड़ा सा हमें लेना है और देखिए यहाँ पर चौथा प्यामुख को डालेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ नौ और एक दस देखिए दस बार हम यहाँ पे बल लिए फिर से एक बार और इस तरह से बल लेंगे और इसी अस्थान पे हम पहला चुकी है इसलिए इसी अस्थान पे हम यहाँ पर लाकर इसे जोड़ेंगे देखिए इस तरह से हमें किस तरह से जोड़ना है यह भी पांट दीजिए, एक चेन ले लिए, फिर से एक चेन ले लिजिए, अब बचा हुआ जो है इसे हम इस तरह से ले लिए, एक चेन ले लिए, दो चेन, तीन चेन, एक चार चेन, चार चेन लेने के बाद फिर से देखें जो बीचो बीच का स्थान है, ये बीचो बीच का स्था 7 8 9 10 देखिए 10 बार अब इसके फिर से एक बार हम और बल ले लिए अब ठीक इसके बगल में देखिए यहाँ पर इसे छोड़ कर यह एक यहाँ पर हम हुप को डालेंगे यानि कि 2 डबल क्रोश या के बगल में हम हुप को डालेंगे और इस तरह से हम सबसे पहले एक चेन लेंगे अब देखिए फिर से हमें यह बिल्कुल आधा लेना है इस तरीके से और फिर एक चेन और एक चेन और लेंगे और फिर इसे हम सबों को एक साथ इस तरह बंद कर देंगे फिर से 1, 2, 3, 4 चार चेन ले लिए अब फिर से हाँ भी जो बीच से हमें इसी तरह दस बार बल लेना है तो बस इसे ही हमें रिपीट करते चले जाना है तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ और एक दस दस के बाद फिर से हम बल ले लिए अब दो डबल क्रोश या के ठीक बाद हम इसे डालेंगे इस तरह से हुको और एक चेन पहले लेंगे फिर से हम आधा इसे इस तरह से बनाएंगे अब एक चेन और एक चेन दो चेन ले लेंगे दो चेन के बाद फिर से हम सबों को एक साथ बंद कर देंगे एक, दो, तीन, चार, चार चेन ले लेंगे तो बस इसी तरह से हम बनाते चले जाएंगे और बनाने के बाद में इसे पूरा हम गुलाई में बनाकर कंप्लीट कर लेंगे जैसे अभी तो ये आपका थोड़ा सा हुआ है सिर्फ छोटा सा अब इसे हम पूरी गुलाई में कंप्लीट कर लेंगे तो चलिए हम पूरी गुलाई में कंप्लीट कर लेते हैं फिर आप लोगों को दिखलाते हैं देखने में कैसा लगता है पूरी गुलाई में जब इसे हम कंप्लीट कर लेंगे इसके बाद यहाँ पे आप मोती बगरा कुछ भी से डाल सकते हैं या तो आप चाहेंगे तो यहाँ फ्लावर इसी कलर का फ्लावर बनाकर आप बीच पीच में डाल सकते हैं मोती डाल सकते हैं और यह कलर से आप यहाँ पे आउटलाइन दे सकते हैं पुशाक में तो फिर चलिए हम इतना complete कर लेते हैं, इसके बाद आप लोगों को दिखलाते हैं, पुशाग दिखने में कितना प्यारा लग रहा है, कितना सुन्दर लग रहा है, बस इस चीज को हमें ध्यान में रखना है, कि यहाँ पर हम दो double crochet के बाद जोडेंगे, फिर से दो double crochet के बाद जोडेंगे, इस तरह से देखिए, इसे पूरा complete कर लेने के बाद, हम इसे जोड चुके हैं, और जोड लेने के बाद में आप चाहें, तो यहाँ पे बीच बीच में एक एक flower डाल सकती हैं, और नहीं तो फिर आप मोती paste कर सकती हैं, और इसी color से हम यहाँ पे outline भी दे दिये हैं, तो उमीद करते हैं कि आप लोगों को address अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, चली फिर मिलते हैं अगले वीडियो में